28 अक्टूबर 2000, 23 को लगने वाले चंदर ग्रहन के दिन बस कर लीजिएगा, एक रुपय के सिक्के और काली मिर्च का यह प्राचीन काल के समय का महा उपाए जीवन के हर कष्टों से तुरंत मिल जाएगी, आपको मुक्ति माता लक्ष्मी जी के आशीरवाद से न केवल आपक कोई मामूली सा चंदर ग्रहन नहीं होगा, बलकि एक विशाल चंदर ग्रहन होगा, इसी लिए इस चंदर ग्रहन का न केवल पूरी दुनिया के जोतिश, बलकि वैज्ञानिक भी बेसबरी से इंतजार कर रहे हैं। शरद पूर्णिमा हिंदू धर्म की सबसे बड़ी पूर्णिमा मानी जाती है और आपकी जानकारी के लिए बता दें। इसी पूर्णिमा के दिन माता लक्ष्मी जी धर्ती पर वास करने आती है, और इस दिन आप कोई भी उपाए करेंगे, उस उपाए का आपको पलट करक लाभ जरूर मिलेगा और साक्षात माता लक्षमी जी का वरदान और आशीरवाद मिलेगा और इस दिन अगर आपने हमारे वीडियो में बताए हुए रुपये के सिक्के के और काली मिर्च का उपाए दो चार मिनट का समय निकाल करके कर लिया तो यकीन मानिये दोस्तों इस उ अक्टूबर दो हजार तेईस जिस दिन शरदपूर्ण धीमा पड़ रही है इस दिन सही तरीके से कर लिया तो साक्षात आपको माता लक्षमी जी का वरदान और वह आशीरवाद मिलेगा जिसके बाद न केवल आपके जीवन में धन की वर्षा होगी बलकि आपको आपके बता नहीं रहे हैं जब भी चंद्रग्रहन लगता है तो ग्रहों के सेनापती शनी सूर्य और राहु आमने सामने होते हैं शास्त्रों में वर्णित जितनी देर भी चंद्रग्रहन लगा रहता है उतनी देर जितनी भी देवी शक्तियां होती है उनका असर लगभग लगभ न के बराबर हो जाता है। इसी लिए चंद्रग्रहन, ए दौरान कोई भी उपाय किया जाए। वह उपाय कभी भी खाली नहीं जाता है। उस उपाय का पलट करके एक व्यक्ति को लाभ जरूर मिलता है। और अगर आप 28 अक्टूबर 2023 के दिन सिर्फ 2-4 मिनट का समय निकाल क करके विधिविधान से एक रुपए के सिक्के और मिर्च का भी उपाय कर लेते हैं। जिसके बारे में आज के इस वीडियो में हम आपको तंत्र शास्त्र के अनुसार बताने जा रहे हैं। तो इस उपाय को करने के बाद न केवल आपको अपने जीवन की समस्त तरह की परे लक्ष्मी जी का आशीरवाद कैसे मिल सकता है। तो देखिए दोस्तों प्राचीन मान्यताओं के अनुसार अगर माता लक्ष्मी जी की कभी भी पूजा पाट की जाती है तो उनकी पूजा में हमेशा प्राचीन मुद्दा का पहला सिक्का रखा जाता है। और आपने बताया गया है और ऐसा करने से एक व्यक्ति को माता लक्ष्मी जी का वर्दान और आशीरवाद मिलता है। दूसरी तरफ जो काली मिर्च होती है दोस्तों वो माता लक्ष्मी जी की प्रिय चीजों में से एक चीज है। काली मिर्च का उपाए एक ऐसा उपाए हमारे तंत्र शास्त्र में बताया गया है जो अगर सही दिन पर सही मुहूर्ट पर किया जाए तो वह उपाय कभी भी खाली नहीं जा सकता है और अगर आप चाहते हैं कि माता लक्ष्मी जी की पूजा आप जो करने जा रहे हैं वह तुरंत सिद्ध हो जाए उस पूजा का आपको पलट करक लाब जरूर मिले तो दोस्तों माता लक्ष्मी जी की पूजा में आपको काली मिर्च का उपाय तंत्र शास्त्र के अनुसार करना चाहिए और दोस्तों एक बात को समझ लीजिए जब भी चंद्र ग्रहन लगता है तो आपने देखा भी होगा कि मंदिर की जितनी का पाते हो दोस्तों इस बार का चंद्र ग्रहन भारत में दिखाई देगा और चंद्र ग्रहन का सूतक काल भारत में मानने भी होगा अब आप सोच रहे कि सूतक काल क्या होता है तो दोस्तों सूतक काल होता है वह एक ऐसा अशुब समय होता है जिस दोरान आप कुछ सी गलतियां हैं ज तो आपको अपने जीवन में कई तरह के दोशों का सामना करना पढ़ सकता है। इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि चंदर ग्रहन जो 28 अक्टूबर को लगने जा रहा है वो कितने बजे शुरू होगा, कितने बजे खत्म होगा, चंदर ग्रहन का सूतक काल कितने घंटे का होगा। चंदर ग्रहन के सूतक काल के दोरान वो कौन सी ऐसी सावधानियां जो आपको बरतना बहुत ही ज्यादा जरूरी है। फिर हम आपको इस वीडियो में बताएंगे कि वह कौन से ऐसे उपाय है, एक रुपय के सिक्के और काली मिर्च के उपाय, जिन उपायों को अगर आपने चंदर ग्रहन वाले दिन कर लिया, तो मान के चलिये साक्षात आपको माता लक्ष्मी जी का वर्दान और आशीरवाद मिलेगा। इसलिए इस वीडियो को लास्ट तक अंत तक बिना भगाये देखेगा। और अगर आप चाहते हैं कि माता लक्ष्मी जी की कृ पा सदैव आप और आपके परिवार पर बनी रहे। परंतु आपसे निवेदन था, वीडियो लाइक करना मत भूलिएगा। सबसे पहले हम आपको यह बता देते हैं कि 28 अक्टूबर 2013 को चंदर ग्रहन लग कर रहा है। तो देखिए 28 अक्टूबर 2000, 23 की रात्री को चंदर ग्रहन 11 बजकर 31 मिनट पर उपचाया में प्रवेश करेगा। और दोस्तों, चंदर ग्रहन के सूतक काल के दौरान कुछ ऐसी नकारात्मक शक्तियां होती हैं जिनका असर बहुत तेज हो जाता है। इस दौरान कुछ ऐसी गलतियां हैं जो आपक भूल कर भी नहीं करनी चाहिए। क्योंकि अगर आपने जाने अंजाने चंदर ग्रहन के सूतक काल के दौरान वो गलतियां करके बारे में हमारे वेद पुराणों में सख्त मनाही है तो दोस्तों आप कितनी भी मेहनत कर लीजिए अपने जीवन में कितना भी परिश्रम कर लीजिए आप कभी भी सफल नहीं हो पाएंगे आपको अपने जीवन में दुविधाओं से परिशानियों से दिक्कतों से हमेशा जेल पड़ेगा लड़ना पड़ेगा इसके लिए बहुत सावधान हो जाएए दोस्तों क्योंकि इस चंद्र ग्रहन के दौरान बावन तरीके के शुभ योग बनने जा रहे हैं और इन योगों का लाब उठाते हुए अगर आप हमार असी ऐसी गलतियां हैं जो चंद्र ग्रहन के सूतक काल के दौरान आपको नहीं चाहिए चलिए आपको एक-एक करके बताते हैं परन्तु वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे निवेदन था वीडियो लाइक करना मत भूलिएगा तो दोस्तों चंद्र ग्रहन का सू अगर आपके घर पर कोई भी गर्भवती महिला है वहना घर से बाहर निकले और बिलकुल भी मतलब दरवाजे को अपने न खोलें तीसरा आपको इस बात का ध्यान रखना होगा चंद्र ग्रहन के सूतक काल के बाद घर की महिलाएं जो आपकी है कंगी को देखें न कंगी का इस्तिमाल करें इसी तरह से 28 अक्टूबर 2023 को शनिवार पढ़ रहा है और आपको इस बात का विशेश करके ध्यान रखना होगा कि चंद्र ग्रहन के सूतक काल के बाद मांस मचली अंडा गुट का पान मसाला दारू सबसे आपको बिलकुल दूर रहना होगा अगर आप इन चीजों का ध्यान नहीं देते हैं तो दोस्तों मान के चलिए इस चंद्र ग्रहन के बाद आपके जीवन में आपको शनि दोश, मंगल दोश, साधे साती ढईया जैसे दोशों का सामना करना पड़ सकता है अभी तक हमने आपको वीडियो में में बताया कि चंद्र ग्रहन के सूतक काल के बाद वो कौन सी ऐसी गलतियां है जो भूल कर भी नहीं कर सकते अब आपको हम इस वीडियो में बताते हैं कि चंदर ग्रहन के दौरान वह कौन सी ऐसी गलतियां है जो आपको भूल कर भी नहीं करनी चाहिए देखिए चंदर ग्रहन लगने जा रहा है वो रात में 11 बज कर 30 मिनट से शुरू हो जाएगा इस दौरान बस आपको यह ध्यान रखना है कि आप और आपके पूरे परिवार में लगने के बाद कोई बिना खाना खाए ना खाना बनाएं दूसरा अगर आपकी शादी हो चुकी है तो अपने जीवन साथी से दूर रहिएगा चंदर ग्रहन के बाद आप लोग शारीरिक संबंध ना बनाएं तीसरा आप लोगों को इस बात का विशेश करके ध्यान रखना होगा जैसे ही चंदर ग्रहन लग जाता है घर की जाडू को ऐसी जगह छुपा दीजिएगा जहां पर उसको कोई भी न देख पाए क्योंकि शास्त्रों के अनुसार जाडू का जो सीधा संबंध होता है दोस्तों वो माता लक्ष्मी जी से होता है और चंदर ग्रहन के दौरान जाडू को न देखना चाहिए ना उसका इस्तेमाल करना चाहिए बस इन तीन चीजों का आपको ध्यान रखें है और यकीन मानिए दोस्तों इस चंदर ग्रहन का कोई भी असर आप पर और आपके परिवार पर नहीं पड़ेगा अब आपको हम इस वीडियो में बताएंगे कि वह कौन से ऐसे उपाए है जिनको अगर आपने चंदर ग्रहन वाले दिन कर लिया यानि कि शरद पूर्णिमा के दिन कर लिया तो इन उपायों को करने के बाद साक्षात आपको माता लक्ष्मी का वर्दान और आशीरवाद मिलेगा परंतु वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे निवेदन था अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है वीडियो को लाइक कर दीजिए सबसे पहला उपाय जो हम आपको बताना रहे है वो है शनी दोश मंगल दोश साढह साती ढईया से बचने का उपाय दोस्तों, अगर आपके उपर कोई भी दोश है शनी दोश, मंगल दोश आपकी साढ़े साती चल रही है, चल रही है, आपका दुरभाग्य आपके पीछे पड़ा हुआ है, तो एक छोटा सा उपाय कर लीजिए, ये उपाय करने के बाद आपके उपर जो भी दोशी होगा, उस दोस्त से आपको मुक्ती मिल जाएगी, बहु ग्रहन का सूतक काल 4 बज कर 32 मिनट पर शुरू हो जाए, आपको एक काला कपड़ा लेना है, काले कपड़े पर डालना है, एक मुठी काली मिर्च और उसके उपर अपना एक रुपे का सिक्का इस काले कपड़े की पोटली बना लीजिएगा, काले धागे का इस्तिमाल करते हुए, बस इतना कीजिए, आप इस पोटल को अपने घर के पूजा घर पर रख दीजिए, इतना करने के बाद 29 अक्टूबर 2013 को काले कपड़े की पोटली को ले जा करके, निभगवान के मंदिर के बाहर किसी भी भिखशुक को दान कर दीजिए, इतना उपाय अगर आपने जीवन में धन की वर्शा होगी, अगर आप चाहते हैं कि माता लक्ष्मी जी के आशीरवाद से इस शरद पूर्णिमा के बाद आपके जीवन में धन की वर्शा हो, माता लक्ष्मी जी की कृपा से आपके जीवन में इतना धन आए, फिर आपको धन की कमी ना हो, तो यह ज़कर 32 से पहले ये उपाय आपको करना है. क्या करना है? आपको 28 अक्टूबर की सुबह दोपहर में कभी भी नहा लीजेगा? लीजेगा. लाल कपड़े पहन लीजेगा. माता लक्ष्मी जी की पूजा में जब भी लाल कपड़े पहने जाए, वह पूजा तुरंत सिद्ध हो जाती है. माता लक्ष्मी जी की जो भी आपके घर पर कलाक्षेत्र है, यहां पर बैठिए. घी का दीपक जलाए, एक लाल कपड़ा भी चाहिए. उसमें आपको रखना है एक मुठी काली मिर्च, एक रुपय का सिक्का और पांच इलाइची, हम फिर से रिपीट करते हैं. दोस्तों, एक मुठी काली मिर्च, एक रुपय का सिक्का और पांच इलाइची कपड़े की पोटली बना लीजिए. पोटली को अपने हाथ में पकड़ी है. माता लक्ष्म दोस्तों, महालक्ष्मी नर्मा, इस बीज मंतर का जाप करने के बाद इसी पोर्टली को ले जाए, अपनी अलमारी में तिजोरी में दर्शक दिशा में रख डीजिये, इतना उपाय अगर आपने कर लिया, तो मान के चलिए दोस्तों सदैव माता लक्षमी जी की कृपा आप पर बनी रहेगी यह पोटली आपके जीवन में धन खीचने का काम करेगी यह पोटली आपके जीवन में चुम्बक बन जाएगी जिसकी वजह से आपके जीवन में धन आने के सारे रास्ते खुल जाएंगे अब मान लीजिये, आपके जीवन में बे फिजूल खर्ची पर गई है आपके जीवन में जो धन आता है वो रुकता नहीं है, टिकता नहीं है वे फिजूल खर्चे में ओर जाता है तो समझ जाईए, आपके उपर ऐसा देश है, जिसकी वजह से आपके जीवन में धन्टिक नहीं रहा है, परन्तु आपको क्या करना है, 28 अक्टूबर के आहचंद्र ग्रहन के सूतक काल के बाद, मतलब 4 बज कर 32 मिनट के बाद, एक पीत संद्रमा की थोड़ी सी भी रोशनी आती हो, अब आपको क्या करना है, 29 अक्टूबर को उसी पीतल की कटोरी को उठा करके लाना है, ये जो एक रुपे का सिक्का कटोरी में रखा है, आपने इसको किसी भी लाल कपड़े में लपेट करके अपनी तिजोरी में रख देना है और यह एक रुपे का सिक्का, माता लक्ष्मी का आशीरवाद आपके लिए बन जाएगा, जिसकी वजह से आपके जीवन की बेफिजूल खर्चे पूरी तरह से बंध हो जाएगी, तो दोस्तों इस वीडियो को एक बार समाप्त करते हैं, आपसे ने दिन था, वीडियो लाइ करना मत भूलिएगा.